30 Days with Indian Wildlife की सीरीज में आज है Day 1 और आज की इस एपिसोड में हम बात करेंगे Indian Rhinoceros के बारे में जिसे The Great Indian Rhinoceros के नाम से भी जाना जाता है आज के टाइम में Indian Rhinoceros की स्पीशीज ज्यादा तर इंडिया के आसाम में और साउधन नेपाल में पाई जाती है एशिया में जितने भी Indian Rhinoceros की population है उसका 85% आसाम में मौझूद है जो की जादा तर काजी रंगा नाशनल पार्ग और पोपी तोरा Wildlife Sanctuary में मौझूद है एक टाइम था 1800 और 1900 के टाइम पे जब बांगला देश से लेकिन Northern India तक Indian Rhinoceros पाए जाते थे लेकिन उस टाइम इनकी इतनी जादा ट्रोफी हंटिंग हुई और इनके हौंस की बज़े से इतनी हंटिंग हुई कि एक टाइम था जब काजी रंगा नाशनल पार्ग में सिर्फ 12 Rhinoceros बचे हुए थे फिर उसके बाद इनकी स्पीशीज को प्रोटेक्ट करने के लिए काफी सारे ओपरेशन चलाए गए और आज की डेट में आसाम में ही 3000 से जादा Indian Rhinoceros मौजूद है तो ये था एपिसोड इंडियन Rhinoceros के बारे में मिलते हैं आप से कल के एपिसोड में